अगर आप अपने गूगल एड्स अकाउंट में पैमेंट एड करते हैं अगर वो एड नहीं हो पा रहा है वहाँ पर नहीं दिख रहा है या फिर फेल हो रहा है तो इसका क्या सोलूशन है आपके इस वीडियो में इसी टॉपिक पर बात करने वाला हूँ गूगल एड्स अकाउंट कैसे बनाते हैं कैसे उसमें पैमेंट करते हैं कैसे वीडियो को प्रमोट करते हैं सबी टॉपिक्स पर मैंने और लेड़ी वीडियो बना रखें लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जागी आप जाके देख सकते हैं उन्हें वीडियो के comment section में बहुत सारे लोगों ने लिखा भया मेरा payment नहीं हो पा रहा है कुछ लोग का fail हो रहा है कुछ लोग बोलने कि भया मेरे पास तो यह नहीं है बोनी फिर मैं कहते करूं आज के इस वीडियो में सब कर solution देने वालों वीडियो को धियान देखना वाकि वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देना आप कर दोगे ठीक है सबसे पहली चीज तो यह है कि आप जो पैमेंट करते हो Google Ads में उसमें लगवाग 24 आर्स लगते हैं वहाँ पर trigger होने में माल लो आपका बिल्कुल नया Google Ads account है आप Google Ads account जाते हैं वहाँ पेमेंट दिख रहा होता है जिरो ठीक है आपने अभी तरंद के तरंद के पांसे रुपई एड करें एक important चीज कम से कम 500 रुपई एड करने पड़ते हैं आपको अगर आप सोच रहें कि Google Ads account में 400 रुपई एड करूँगा 499 करूँगा नहीं बहुत कम से कम 500 रुपई हजार दो हजार जितने करना उत्ता कर सकते हैं बट कम से कम 500 रुपीज एड करने होते हैं बहुत सालों का यह प्रप्लम है मैंसे कहते हैं बीत रुपई का एड लग जाएगा किया 10 रुपई का खालो कियो एड लगा रहे हो 10 रुपई में और पैसे भी क्या अच्छा रिजल्ट नमिल जाएगा 10 रुपई में कम से कम 500 रुपई एड होते हैं Google Ads account में बाकि आप ट्राइब भी करोगा ना 400 रुपई एड करने के 300 तो वहां पर दिख जाएगा error कि कम से कम 500 रुपई एड हो गए हो सकता है आपने जैसे एड किये तुरंत बैंक से मैते जा गया कि 500 रुपई आपके कट गए पड़ो आपे दिखनी रहे है ऐसे में होता क्या है आप सभी को 10 सन होने लगती है वह भाई बैंक से 500 रुपई एड कट गए Google Ads account में तो दिखी नहीं रहे यह क्या हो गया मेरे कुछ डल लग रहा है डरो मन ठीक है यह Google है यहां कोई फ्रॉड नहीं हो सकता है ठीक है 24 से 48 आर्स का बेट करो वहां पर वो रुपई एड हो जाएंगे पाइदा बे अगर ऐसा नहीं होता है आपका transaction fail हो जाता है ठीक है bank account में रुपई बापस आ जाते है या कटते ही यह नहीं है एड ही नहीं होता है ठीक है एक सप्ता हो गया तब भी नहीं हो रहा इसका क्या solution है दोस्त इसका एक ही solution मैंने बहुत रिस्टच कर इसके ऊपर problem यहां पर Google में नहीं है Google Ads में problem नहीं है problem यहापे हो सकती है आपकी banks से ठीक है आपका bank account जिसमें भी यह उससे contact करो यह fail हो रहा है क्यों हो रहा है क्या सारी चीद उसको दिखाओ सारी चीद अगर आप credit card से payment कर रहे हैं तो ऐसे मैं credit card वाली company जो भी है उसे बात करोगी है क्यों fail हो रहा है ठीक है वही इसका solution देंगी Google Ads की तरब से कोई विस्ट नहीं होता है मैंने proper research के बारे में यही चीज रखो add हो जाएगा थर्ड चीज यह है कि अगर फेल हो रहा है payment add ही नहीं हो रहा है हर वार फेल बता देता है ऐसा मैं आपको करना क्या है अपनी bank account से बात कर नहीं अगर credit card कर रहे तो credit card company जो है आपकी उसका customer क्या number बगएर होगा उससे contact रो और वो यह problem वारी वो इसका solution द लगा दूंगा अबट payment कैसे होगा अगर आपका bank account बगर कुछ है नहीं अगर आपके हाथ में पैसे हैं तो आप किसी दुकान पर जाके mobile phone की बोल सकते भाई यह payment इसमें transfer कर दो ऐसे ऐसे ठीक है बाकि फिर वहां से में add करके आपका add लगा सकता हूं if you want बहुत सारे लोगो मिल्दवगा अगरी वेड़ों डिल्ले लेंटेकिया बाबाई